Hey guys, welcome back to my another video. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ TVS Jupiter ZX, जहाँ पर आपको किक मिल जाता है। दोस्तों, बहुत सारे फ्रेंड्स के comment आए हैं मेरे पहले वाले वीडियोस पर कि भाई न्यू TVS Jupiter 125 Smart X में किक नहीं आ रहा। सो, उन्हीं सभी सवालों को ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए लेके आया हूँ न्यू TVS Jupiter ZX जो किक के साथ आता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको किक मिलता है। सो भाई आपकी जो डिमांड थी ना वो अभी भी टीवीएस पूरी कर रहा है, बट यहाँ पर आपको मिलता है 110 सीसी का एयर कूल्ड इंजन। वहीं जो न्यू 125 स्मार्ट एक्स जुपिटर है वहाँ पर आपको 125 सीसी मिलता है। सो यहाँ पर अगर हम बात करें परफॉर्मेंस की, सो ऑलमोस्ट आपको सेम ही मिलने वाला है। सिटी में हाईवे पे जाएंगे तो आपको डेफिनेटली पता लगने वाला है कि भाई ये थोड़ा सा परफॉर्मेंस वाइज वीक है एज कंपेयर 125, बिकॉज यहाँ पर आपको 110 सीसी इंजन मिलता है, वहाँ पर 125 सीसी इंजन मिलता है। बट अगर बात करें Mileage की, तो सिटी में आपको Mileage सेम मिलेगा, परफॉर्मेंस सेम मिलेगा। बात करेंगे फीचर्स की, तो भाई यहाँ पर भी आपको फुल्ली digital speedometer मिलता है with SmartXconnect. So friends, ये स्कूटर आपको सारे फीचर्स ऑफर करता है। जैसे कि हम बात करें, यहाँ पर आपको Bluetooth कनेक्टिविटी मिल जाती है, काफ़ी शानदार थ्री डी में डिस्प्ले मिल जाता है। थ्री डी में इसलिए बोलता हूँ बिकॉज यहाँ पर ये ऊपर की तरफ है, फ्लैट नहीं है। सो यहाँ पर ये आपको अलग से दिखता है और काफ़ी अच्छे डिज़ाइन के साथ दिखता है। बात करेंगे फुल्ली digital speedometer के बारे में, सो यहाँ पर आपको मैनुअल दो बटन्स मिलते हैं जिसकी हेल्प से आप पूरा speedometer एक्सेस कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर आपको इको एंड पावर का मोड मिल जाता है, स्पीड मिल जाती है, यहाँ पर आपको क्लॉक मिल जाती है, यहाँ पर आपके ट्रिप मिल जाते हैं, यहाँ पर आपका फ्यूल गेज मिल जाता है, यहाँ पर आपका स्कूटर का टेम्परेचर मिल जाता है। सो ओवरऑल काफ़ी क्रिस्प एंड फाइन डिटेल मिल जाती है और यहाँ पर आपको Bluetooth कनेक्टिविटी मिलती है। सो बेसिकली आपके स्कूटर का कंप्लीट एक्सेस होगा आपके मोबाइल पर। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर अगर Mileage की बात करें तो Mileage आपको डेफिनेटली 45 प्लस मिल जाएगा, जो कि एक अच्छा खासा बेंचमार्क है। और मैंने बहुत सारे ऑनर से फीडबैक लिया है, स्कूटर काफ़ी अच्छा है। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है। सिटी राइड के लिए काफ़ी परफेक्ट कॉम्पैक्ट स्कूटर है। इवन जो फीमेल राइडर्स है ना उनके लिए भी काफ़ी अच्छा है बिकॉज यहाँ पर आपको लो सीट हाइट मिल जाती है। उसी के साथ साथ यहाँ पर प्लस पॉइंट है कि आपको, उसी के साथ साथ प्लस पॉइंट है कि आपको backrest प्री इंस्टॉल्ड मिलता है, आपको बाहर से इंस्टॉल कराने की ज़रूरत नहीं है, जो कि लॉन्ग हाईवे राइड पर पिलियन राइडर को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट देता है और उनकी राइड को काफ़ी कंफर्टेबल कर देता है। यहाँ पर मैंने चूज़ किया है ब्लैक कलर, जो डिस्क वेरिएंट है, जिसका On road price है 1,05,000 Delhi. दोस्तों ये स्कूटर आपको मिलता है 1,05,000 Delhi, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है 110 सीसी इंजन के साथ। हम कंपेयर करें होंडा एक्टिवा 110 सीसी को, जो अभी स्पेशल एडिशन आया था, वहाँ पर आपको किक नहीं मिलती है, बट यहाँ पर आपको ZX Jupiter ZX में किक मिलती है। सो ये स्कूटर उन लोगों के लिए है जिनको 110 सीसी में किक वाला स्कूटर चाहिए, जहाँ पर Bluetooth हो, digital speedometer हो, LED headlight सेटअप हो, backrest हो, disk break हो, एलॉय व्हील्स हो। तो यहाँ पर इसके फोर टू फाइव मॉडल्स आते हैं। मैं सभी के प्राइस आपको बता दूंगा एंड में, बट अभी बात करते हैं स्कूटर की। सो यहाँ पर ये ब्लैक कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है और यहाँ पर ये disk break के साथ आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको disk break मिलता है। इसका एक क्लासिक वेरिएंट भी आता है, बट वो अभी अवेलेबल नहीं है। बट ये स्कूटर काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अगर आप चाहते हैं एक दमदार स्कूटर डेली राइड और हाईवे राइड के लिए। यहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल्ड मोबाइल चार्जर मिल जाता है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जर मिल जाएगा, उसी के साथ साथ मिनी कैबिन मिल जाएगा जहाँ पर आप अपना बेसिक सामान रख सकते हैं, इवन मोबाइल चार्ज कर सकते हैं यहाँ पर रख के। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको काफ़ी कंफर्टेबल सीट मिल जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही कंफर्टेबल सीट है, काफ़ी बड़ी सीट है और एक्स्ट्रा सॉफ्ट कुशन के साथ ये सीट मिलती है आपको। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा पैकेज है। एक लाख पाँच हज़ार में अगर आप Delhi में प्लान कर रहे हैं एक स्कूटर लेने का, और जिनको किक चाहिए उनके लिए काफ़ी अच्छा स्कूटर है, बिकॉज यहाँ पर आपको digital speedometer मिलता है, Bluetooth मिल जाता है, किक स्टार्ट मिल जाता है। बहुत सारे भाइयों का comment आया है कि भाई हम शहर में नहीं रहते हैं, हम गांव में रहते हैं, हमारे लिए किक मैंडेटरी है। इन केस हमारे लिए किक मैंडेटरी है, इन केस अगर बैटरी डाउन हो जाए या चूहे ने तार काट दी तो हम किक से एटलीस्ट अपना स्कूटर स्टार्ट तो कर लेंगे। सो उन्हीं भाइयों के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है बिकॉज यहाँ पर किक मिलती है। और इस वीडियो को क्रिएट करने का मेन रीज़न यही था, आप लोगों के पास एक अच्छा ऑप्शन हो 110 सीसी, जहाँ पर आपको परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाए, माइलेज अच्छा मिल जाए, फीचर्स अच्छे मिल जाएँ। सो ओवरऑल कंप्लीट पैकेज है अगर आप प्लान कर रहे हैं एक अच्छा खासा स्कूटर। सो टीवीएस एक अच्छा ब्रांड है, इंडियन ब्रांड है, जहां पर आपको लो मेंटेनेंस, अच्छा फ्यूल इकोनॉमी, ओवरऑल काफ़ी अच्छा प्राइस पॉइंट पर ये स्कूटर मिल जाता है। सो वीडियो को एंड करता हूँ। किसी भी तरीके का डाउट है अबाउट दिस स्कूटर, कोई न्यू मोटरसाइकिल लेनी है, कोई न्यू स्कूटर लेना है, सो comment कर सकते हैं। मैं आपको जितना डिटेल इन्फॉर्मेशन होगी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.